Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही अच्छी ड्रिंक जो गर्मी को दूर भगाएगी और लू से हमें बचाएगी। गर्मी में आप एक गिलास इस ड्रिंक को पीजिए और एकदम से एनर्जेटिक फील कीजिए। ये बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी है। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाने की तैयारी। हमने लिया है दो कप पानी, यानी कि आधा किलो पानी। उसके बाद हमने लेना है आटे का sattu, लगभग एक कप आटे का sattu इस पानी के अंदर हमने डाल दिया है। sattu होता है भुने हुए चने का जो आटा होता है उसको sattu बुलाते हैं। ये घर में भी आसानी से बनाया जा सकता है और ये मार्केट में भी अवेलेबल होता है। आप इसका पैकेट खरीद सकते हैं और इजीली इसको बनाकर पी सकते हैं, अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं और गर्मी से, लू से उन्हें बचा सकते हैं। इस sattu को हमने अच्छे से एक मटकी के अंदर घोल लिया है ताकि बहुत अच्छा सा टेस्ट इसका निकल कर आए। ये रेसिपी बिहार की फेमस रेसिपी है। वहाँ पर कई तरह के sattu बनाए जाते हैं। आज हम अपने घर पर बनाने वाले हैं बिहारी स्टाइल sattu, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी। इसके लिए हमने लेने हैं दो गिलास। आप कोई भी गिलास ले सकते हैं। मैंने लिए हैं मिट्टी वाले गिलास। मिट्टी के बर्तन गर्मी में ठंडे होते हैं तो ज़्यादातर इनका यूज़ किया जाता है। आप कोई भी गिलास ले सकते हैं। अब एक गिलास में हम डालेंगे शक्कर यानी कि जैगरी पाउडर। दूसरे गिलास पे हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। sattu दो तरीके से हम बनाने वाले हैं, एक मीठा sattu और एक नमकीन sattu. मीठे sattu में हमें डालने हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स, जो भी आपके पास में हो, बिल्कुल ऑप्शनल हैं, चाहे तो डालें चाहे तो ना डालें। और जो हम नमकीन sattu बनाने वाले हैं, मसाला sattu, उसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर। अब जो हमने पहले से अच्छे से घोल कर तैयार किया हुआ है sattu, उनको हम इस तरह से गिलासों में डाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने मीठे वाला गिलास बनाकर तैयार किया है। अब हम जो मसाले वाला sattu बनाने वाले हैं उसको भी गिलास को फिल कर लेंगे इस तरह से। अब इसके बाद में हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा पुदीने का पेस्ट। इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। मार्केट में जो sattu मिलता है उसमें डाली जाती है, आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। थोड़ा सा डालेंगे इसके ऊपर मसाला, चाट मसाला डाल सकते हैं या फिर भुना हुआ पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाला है चाट मसाला। अब जो हमारा मीठा sattu बनकर तैयार हुआ है उसमें हम डाल देंगे कोई भी ड्राई फ्रूट्स। आप यहाँ पर नारियल भी डाल सकते हैं इसको और भी ठंडा और टेस्टी बनाने के लिए। ड्राई फ्रूट्स बिल्कुल ऑप्शनल हैं, आप चाहें तो डालें, नहीं तो बिल्कुल अवॉइड भी कर सकते हैं। अच्छे से कर देंगे दोनों ग्लास को मिक्स। अब ये हमारा sattu बनकर तैयार हो चुका है। आप चाहें तो गर्मी भगाने के लिए मीठा sattu बनाकर पी सकते हैं। बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलने वाली है इससे आपको। और अगर आप हैं डाइटिंग पर तो आप मसाले वाला sattu बनाकर भी इंजॉय कर सकते हैं। पूरा दिन एकदम से ठंडक देगा ये और बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी, सबको बहुत पसंद आने वाला है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। इस रेसिपी को ज़रूर से अपने घर पर ट्राई करना और फिर हमें बताना ये कैसी बनी और सबको ये कितनी पसंद आई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसी ही नई नई वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।